नमस्ते मैं उज्वाला पाटी, क्रियेटिव फैशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम सीखेंगे कूर्टी के चाक में पाइपिंग लगाना ये पाइपिंग हम सिर्फ और सिर्फ कपड़े के सीधे पट्टी से बनाएंगे वो भी गुंसिलाई से, तो चलिए शुरू करते हैं ये पाइपिंग हमारी चाक के उपर बन रही है, मतलब सीधी बनेगे इसलिए पट्टिया भी हम सीधे कपड़े में काटेंगे यहाँ पर दो इंचोड़ी मैंने पट्टिया काटेंगे अब इन पट्टियों को हम जोड़ कर लेंगे उसके लिए दोनों पट्टियों को इक दूसरे के उपर इस तरह से रखेंगे और यहाँ से तिर्चे मिसलाई लगाएगे भले ही पट्टिया सीधे कपड़े में कटी है, लेकिन जोड तिर्चा लगेगा अब एक्स्ट्रा का कपड़ा कटिंग कर देंगे और इसी तरीके से सारी पट्टियों को में दूसरे को चोड़ कर लेंगे अब हम लेंगे हमारा कूर्ति का पैटन तो यहाँ पर मैंने दो इंच मार्जें छोड़ा है नॉर्मली हम चाप के लिए एक या डेड़ इंच छोड़ के लेकिन जब हमें पैपिंग बनानी है तो हम दो दो इंच छोड़ें और इस तरह से मैंनी सीधी लाइन बनाई है नीचे की तरब से दोनो साइड में मैंनी दो दो इंच छोड़ा है अब हम उपर का पल्ला लेंगे और इसके उपर रख देंगे इसको हलके हाथ से थप थपाएंगे ताकि नीचे का जो मार्किंग है वो इस पल्ले में ध्याज जाए उसे आप चाहो तो थोड़ा डाग कर लिजेगा मारकिंग हमारा हो चुका है अब पाइपिंग कैसे लगीगी देखो पाइपिंग लगाने के लिए कोई भी एक पल्ला उठा दीजेगा अब ये पल्ले की उपर की तरफ उल्टी साइड है और जिस साइड में निशान बनाया है वो सेधी साइड है तो उल्टी साइड में पाइपन लगीगी उसके लिए पट्टी को मैंने इस तरह से डबल-फोर्ट करके लिए है और इसे इस किनारे पे रखतेंगे और यहां पर सिलाई लगाएंगी कॉटरीच मार्जिन लेते हो तो पट्टी को मैंने double fold करके लिया और यहां पर जो हमारी hip line ये वाल इसके उपर से लगाना शुरू करेंगी तो एक ही पला उठाया है और hip line के उपर से शुरू करेंगी और इसके किनारे से सिलाई लगेगी लगब कोट्रीच है उससे थोड़ा कम सिलाई मारजन रखते हुए आप सिलाई लगा सकते हैं तो सिलाई में एकदम इस किनारे से लगा रही है और ये हमारी कूर्टी की उल्टी साइड है सिलाई बस नीचे तक ही लगाने हैं और इस तरह से पट्टी अटाइच हो पूँए अब यहाँ से यहाँ सिलाई लगने की पाद इसे हम सीधी साइड में लेंगी क्योंकि यह उल्टी साइड है तो इसे बस में सीधी साइड में ले लूँगी सीधी साइड में लेने की बाद देखिए इस पट्टी को हमी सीधी साइड में पलट जारे हम और ये आपको सीधी साइड में निशान भी दिख रहा होगा तो सबसे पहले इसको मैंने नाखों से थोड़ा सा प्रेस करके लिया है और इसे हम इस तरह से सीधी साय में फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद आप देखिएगा उपर की तरफ आपको कितनी पाइपन दिखाने है पतली दिखाने है तो पतली लीजेगा थोरी बोल्ड दिखाने है तो इस तरह के से फोल्ड कीजेगा जैसा चाहे जितना चाहे आप fold करके उपर की तरफ piping बना सकते हूँ अब इस पट्टी को जो हमने line खीच दी निशान बनाया था उसी के उपर बराबर से fold करके रखना है और सिलाई लगाना है बहुत simple तो लिखिए इस तरह के से पट्टी को fold किया जितनी चाहे पाइपिंग उपर की तरफ दिखाना है उतना fold करना है और बराबर से निशान के उपर रख देना है निशान के आगे ना जाए बराबर से निशान के उपर रख दीचेगा और वही से हमें सिलाई को शुरू करना है अब जो हमारी सिलाई है वो piping के बिल्कुल खाज से आएगी ठीक है ना piping के उपर सिलाई जाएगी ना ही पूर्ती के pattern के उपर सिलाई जाएगी सिलाई बिल्कुल इस piping के खाज से आएगी यहाँ पर मैंनी close करके भी आपको दिखाया है तो piping को पहले अच्छे से फोल्ड करके लिजेगा और फिर इसके खाज से शिलाई लगाने है तो एक्तम खाज के उपर से शिलाई लगाने ही कोई जल्दी नहीं ही दीरे दीरे आप लगा सकते हो अपना टाइम ले सकते हैं तो यहाँ पर आप से लाई देख रहे हो कुछ इस तरह के से हैं आपको भी लगाने है piping की पट्टी अंदर की तरफ आप जितना चाहिए फोल्ड कर सकते हो और उपर की तरफ जितनी piping आपको दिखानी ही उतनी पट्टी रखकर यहाँ पर से लाई लगाने तो इसे तरह के से हम आ गये हैं उपर की तरफ मतलब फेप लाईस के और और यहाँ पर इस तरह के से इसको complete करेंगे तो यह है अभी अभी बनाए हुई piping तो एक ही पल्ले में लगी है सेम तरह के से दूसरे पल्ले में भी लगाने तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर सीधी में लेगी तीक में इस तरह के से यह है कुर्टी की सीधी साइड अब सेम तरह के से हमें नीच वाले पल्ले में भी लगाने तो उसके लिए मैंने पट्टी को ले लिया है अब तीकिए उल्टी साइड से हमें पट्टी लगाने है मतलब अंदर की साइड से तो यहां पर पट्टी को डवल फोल्ड करके ले लिया है और इसे भी सेम तरीके से लगाएंगे एकदम किनारे से सिलाई तो इस साइड के पट्टी की सिलाई आप नीची से शुरू करते हुए उपर की तरफ हिप लाई तक लेके जा सकती है तो जैसे मैंने बताया नीचे की पल्ले में भी मैंने पाइप बना दे अब हम इस पट्टी को इस तरह की से उल्टी साइड में पलटेंगे और यहां से सिलाई लगाएंगे या फिर आप तुरपाई भी कर सकते हैं तो इस तरीके से सिलाई या तुरपाई लगने के बाद सीधी साइड में ये पाइप बी कुछ इस तरीके से दिखेगी वो काफ़ी संदर लग रहे है और फिनिशिंग पे अच्छा आप आए सेम तरीके से इस पट्टी को वोई अंदर की तरफ पलटेंगे मतलब उल्टी साइड में पलटेंगे और इसे भी हम सिलाई लगाएंगे यहां से या फिर आप तुरपाई भी कर सकते हैं बहुत ही सिंपल दन्कार तो यहां पर मैं आपको पट्टे को पलटके निखाते हैं तो एक एक पल्ला लेके सबसे पहले इसे हम इस तरह से पलटेंगे इस तरह से पलटने के बाद यहां पर हम इसके नारजे सिलाई लगाएंगे अगर आप यहां पर सिलाई नहीं लगाना चाहते तो आप हाथ से तोड़पाई भी कर सकते तो मैंने सिलाई लगा दिये और सिलाई लगाते हुए हम उपर की तरफ मतलब ही प्लाइट के और आ गए अब यहां पर थोड़ा ध् तो बड़े ही फिनिशिंग के साथ हमारी यह पाइबिक डेडी है बिना डोरी के सिर्फ कपड़े के सीधी पट्टी से यह पाइबिक बने ही बहुत खुबसूरत लगती है तो आप इसे अपनी कुर्ती में ट्राय कर सकते हो इसकी सिलाई भी आप देख सकते हो पूरी अंडरकाउंट है तो आज काई वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर जरूर बताना वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करन और चानल पर नहीं हो तो चानल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में ऐसे इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक अपना खयाल रखना धन्यों